तो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है इस चैनल पर रेल्वे बंपर वेकंसी आई है जिसमें ग्रूप डी, असिस्टनेट लोको पाइलर्स वेकंसी है एक करोड देर करोड के आसपास केस में अप्लिकेशन आएंगे तो कम्प्टिशन उतना ही टफ हो गया है लास्ट यर के ग्रूप डी या जो असिस्टन लोको पाइलर्स के जितने भी पेपर्स है उसका महनिया अध्यन किया है उसमें पेपर्स बहुत आशान है लेकिन जो options होते हैं वो confusing होते हैं सीथा रहेगा लेकिन उसके उप्शन कन्फूजी होंगे ताकि आप उसमें कन्फूज कर जाएं तो उन कन्फूजन से बचने के लिए एक उपाई मेरे पास है कि आप हमारे साथ बने रहें हम आपको लगातार वीडियो के माध्यम से साइंस के जितने भी चैप्टर्स हैं काच करते रहें ठीक है तो आएए हम बात करते हैं Newton's law of motion first Newton's law of motion क्या कहता है या बताता है कि अगर कोई बस्तू बिराम अवस्था या एक समानचाल से चल रही है तो वह उसी इस्थिति में तब तक बनी रहेगी जब तक कि कोई वाहवल लग करके उसमें अवस्था परिवर परिवर्तन कर दे इसका मतलब यह हुगा कि कोई बस्तू बिराम अवस्था में है तो बिराम अवस्था में ही बनी रहेगी और अगर चल रही है तो वह चलती ही रहेगी जब तक कि उसकी वाहवल लग करके आवपित हो करके उसकी अवस्था में परिवर्तन कर दे या करने क कि चेश्टा ना करें तब तक उचलती रहेगे इसे हिंग्लिटन's first law of motions के नाम से जानते हैं समझ गया हूंगे इससे दो तरह की चीजें निकल के आती हैं दो matters जो हमें समझ में आता है एक सबसे पहला बल जिसको हम English में force के नाम से जानते हैं जिसे हम inertia के नाम से जानते हैं यह दो चीज का definitions अगर देखा जाए यह दो चीज का concept newton's first law of motion से मिलता है आप यह जानते होंगे हो सकता है बहुत लोग नहीं भी जानते हों कि जो physics के father है वो newton कहे जाते हैं जो सबसे महत्पुर नियम है वही तीन newton's law of motion के नाम से जानते हैं जिसमें तीन नियम है first law, second law और third law पहला नियम की बार चर्चा कर रहे हैं जिससे बल की परिवह से मिलती है तो बल हमने चर्चा किया कि बल क्या है बल वह कारक है जो किसी बस्तु पर आरूपित होकर उसमें अवस्था परिवर्दन करता है या करने की चेश्टा करता है English में the force is that factor which change the state of the object or try to change the state of the object बल वाकारक है जो बस्तु पर लगकर आवस्था परिवर्दन करता है या करने की चेश्टा करता है बस that's all इसका इसा ही मात रख मालूम होगर याद रखेंगे ना जाने कितने बार पूछा जा चुगा है जर्द तो क्या है कोई भी बस्तु जो अवस्था में बनी रहती है वो उसी अवस्था में बनी रहना चाहती है जिसे हम जर्द तो या इनर्सिया के नम से जानते हैं जैसे अगर कोई बस्तु इस्तिर है तो इस्तिर है अगर एक समान से चल रही है तो चलती हुई रहेगी कब तक जब तक कि कोई बायवल एक्स्टर्नल फॉर्स्टनल लगे तो यह जो गुन है बस्तु को अपनी अवस्ता में रहने का अपनी अवस्ता में बनाए रहने का इसे यह मातपुर्ण नियम है इसी से दूसरा नियम भी हमारा बनता है दूसरा नियम जानने से पहले हम एक समवेग की परिभासा जानेगे यह दूसरा नियम पर हम अगर चर्चा करना चाहते हैं तो यहां सबसे पहले हम लेखते हैं समवेग संब्विक क्या है यह बस्तू के द्रव्यमान और वेग के गुननफल को संब्वेग कहते हैं द्रव्यमान को हम M से मिजर कर ले अब वेग को V से मिजर कर ले तो संब्वेग वर भर क्या होगा अगर इसका मात्रक देखा जाए तो मास को केजी से अवेग को मीटर पर सेकेंड से हम मेजर करते हैं तो इसका मात्रक क्या होगा केजी मीटर पर सेकेंड यह समबेग का मात्रक है तो दूसरा नियम क्या कहता है कि शंबेग में परिवर्तन की दर आरोपित बल के शमानुपाती होता है शंबेग में जो परिवर्तन की दर होगी वह आरोपित बल फोर्स के शमानुपाती होगा मतलब यह कि संबेग में परिवर्तन उतना बरा होगा जितना बरा बल होगा या बल जितना ही आरोपित करेंगे उतना ही संबेग में परिवर्तन होगा मतलब यह कि जितने जादा जोर से हम धक्का देंगे बस्तु में उतनी ही गदी पकड़ेगी या जितनी स्पीड में बस्तु आ रही है उतनी ही जोड से धक्का दे करके उस बस्तु को रोका जा सकता है मतलब बस्तु में जो एस्टेट में परिवर्तन होगा उसकी अवस्ता में जो परिवर्तन होगा वो जितना ही बराबगा उतना ही बल हमको चाहिए बस सीदा सीदा न्यूटन्स का दूसरा लोग यही कहता है अब तीसरा लोग की बात करते हैं तीसरा लोग क्या कहता है कि किसी भी किरिया के बराबर और बेपरित परतिकिरिया होती है simple साथ Every action has equal and opposite reaction Every action has equal and opposite reaction मतलब या simple भास में कि परतिकिरिया के बराबर और बेपरित परतिकिरिया होती है अगर हम एक मुका यहां बोड पे लगाते हैं तो निश्ची तुरुक से बोड भी हमें एक मुका के बराबर फोर्स लगता है अगर हम जमीन पर पायर पटकते हैं तो जमीन भी हमें उतनी ही ताकत से उपर के तरफ धका देती है यह Newton's law of third motion का है यह Newton के तिरतिये गती के नियम से यह हम जानते हैं मुझे आशा है कि आपको यह तीनों गती के जो नियम है वो समझ में आया होगा और concept के लिए होगा और इसी से आधारित प्रस्ण आप बहुत सारे आप बना सकते हैं यह तीनों लोग का दिये बहुत महत्पूर्ण है आप निश्टित रुप से इसको compete करके जाएंगे और वहाँ पर बिल्कुछ सही answer टिक लगाएंगे बहुत सारे questions जो last year में देखे गए हैं उस में से कुछ इस तरह के प्रस्ण थे कि बाइक सबार है वह बाइक सबार रुका हुआ है और एक आई एक बाइक चलती है तो वह पीछे की तरफ जोग जाता है ऐसा क्यों अगर कोई गारी एक समान से चल रही है चाल से चल रही उसमें ब्रेक लगाते हैं तो बाइक सबार आगे की तरफ जुग जाता है, ऐसा क्यों? अगर कंबल पर डंडे की चोट करते हैं, तो धोलकन झालर लगते हैं, ऐसा क्यों? बंदूग चलाने वाला जो आदमी होता है तो बंदूग से गोली निकलते ही वो पीछे की तरब उसको धक्का लगता है ऐसा क्यों ये चार जो प्रस्ण है इसके जबाब आपको Newton's law of motion से मिलेंगे उपर के जो तीन प्रस्ण है उसको देखते हैं पाले कि अगर कोई बाइक सवार यहां पर है कोई बाइक सवार है एक बाइक यहां आगे की चलने तरफ चलने लगती है तो बाइक के साथ जो उसके बड़ी का जो portion touch है वो तो motion में आ जाता है लेकि उपर वला motion में नहीं आता है जिसे करणों पीछे की तरफ मुल जाता है अगला जो प्रस्ण हमने लिया है कि कोई गतिस कर रहा है कोई एक समान चाल से चलना है आगे ब्रेक लगता है तो क्या होगा ब्रेक लगने के साथ जो बाइक है वो बाइक से सटा हुआ जो portions है वो तो बिरामवस्था में आ गया लेकिन जो उपर वला है वो जड़तों के करण मोशन में चल रहा है और यस मोशन के करण वो आगे की तरफ जुग जाता है यह गतिक के जड़तों के करण वो आगे की तर क्लाममाइन, इसको हमने डन्डा से पीठता चालूं कर दिया, तो मोशन किस में आ वहाघ है क मैं द्धूलकन तो अपनी जरत्तों के कारण वे अर्षिस भ़ोड़ा है, तो थो जरन मोशन में नहीं तो जहर जाएगा। जब भी हम कमबल को पीठतें हैं, तो हम गती देते हैं कंबल में, मूमेंट होता है कंबल में, लेकिन जो उसमें धुलकन है, वो अपनी जरत्तों के कारण, अपनी इस्तिति के कारण, अपनी जरत्तों के कारण वो धुलकन, अपनी इस्तिति बने रहता है, और वो बाहर की तरफ निकल जाता है, वो जहरने लग कि जो ही गोली चलाते हैं तो इसमें एक्सन क्या होगा गोली आगे की तरव जा रही है तो इसके तरफ श्मॉठ के प्रतिक किलिया के बराबर और बरिप्रीत प्रतिक किलिया होती है इसका नुदफ कोई अगर आगे की तरफ जा रहा है तो पीछे की तरफ धका देगा तब याई की तरफ जाएगा इसको और सिंपल भासा में समझे कि अगर हम आगे की तरफ चल रहे हैं तो हम प्रीत्वी को पीछे की तरफ धका दे रहे हैं अगर movement आगे की तरफ हो रहा है तो निशी तरफ से कोई ना कोई धका फोर्स पीछे की तरफ कार्ज कर रहा है बराबर है इस eco-newtons के तीसरा नियम से हम इसको हम निकाल सकते हैं तिलायव कर सकते हैं मिश्यतर्प से आपको यह वीडियोए अच्छा लगा होगा और वीडियोज को देखें अपने धोस्तों के साथ सेयर करें ग्रैब्स पर फ्रेंट्स पर सेयर करें ताकि यह जादा से जादा वीडियोज के पास महूं सकें आर जो लोग पहली बार देख रहा है चनल तो वो सब्सक्राइब कर लें बेल इकन वाला बटन भी दवाएं at last thanks for watching this videos stay with us thank you, one second